नमस्कार, मैं हूं नीरजा और News4Indiaa के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। एक समाज में रहते हुए हम सब ये जानते हैं और मानते भी हैं कि किसी भी देश का समाज का विकास आपसी सहयोग और समर्थन से ही हो सकता है। यही बात हमारे माननीय प्रधानमंत्री modiji ने भी पुणे में लोकमान्य तिलक अवार्ड सेरेमनी में अपने संबोधन में कही कि अविश्वास के माहौल में काम नहीं हो सकता, एक दूसरे पर भरोसा ही देश को आगे बढ़ा सकता है। बहुत ही सटीक और उचित बात है ये। लेकिन साहिब, अगर आप अपनी कथनी और करनी में एक होते तो क्या आज संसद में मणिपुर मामले पर आपसे दो शब्द सुनने के लिए विपक्ष को अविश्वास प्रस्ताव लाना पड़ता? ये तो अभी की बात है, जब लिंचिंग की घटना पर आपने कहा था कि लगभग 90% गौरक्षक असामाजिक तत्व हैं जो दिन में गौरक्षा करते हैं और रात में गुंडे बन जाते हैं और उनका डोजियर बनना चाहिए। पर हुआ क्या? आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। मोनू मानेसर जैसा तथाकथित गौरक्षक जो दो लोगों की हत्या का आरोपी है, वो खुलेआम घूम रहा है, बेबाक, आजाद और तो और वीडियो वायरल करके हरियाणा के नूह को नफरत की आग में झोंक देता है। पुलिस को उसकी तलाश है और वो खुद डॉन की तरह 31 जुलाई को धार्मिक यात्रा में आने की सूचना देता है, लेकिन वहां के प्रशासन को खबर नहीं हुई। वहीं बिट्टू बजरंगी नाम का दूसरा शख्स यात्रा के दौरान हर चौराहे पर पहुंचकर वीडियो डाल रहा था कि अब वो लोग फलां जगह पहुंच गए, इतनी गाड़ियां उनके काफिले में हैं, रोक सको तो रोक लो।
पूरी लोकेशन दे दूं उनको मैं कहाँ कहाँ आ रहा हूँ। नहीं, ये, ये बोलेंगे कि बताया नहीं, ये बताया नहीं, और ये बोलेंगे कि बताया नहीं कि हम ससुराल आए और मुलाकात नहीं हुई, तो इसलिए हम पूरी लोकेशन देंगे। अभी हम पाली हैं और निकलेंगे धौज से ही। फूल माला तैयार रखना।
नफरत की इस आग में घी डालने के लिए सीएम manoharlalkhatt भी आ गए और कहा कि सभी को सुरक्षा देना संभव नहीं। उन्होंने ये भी कहा कि यात्रा की सूचना के बाद उपायुक्त ने दोनों पक्षों से बैठक लेकर ये आश्वासन लिया था कि यात्रा शांतिपूर्ण रहेगी, लेकिन हिंसा अचानक ही हो गई। तो साहब, सूत्रों के हवाले से ये जानकारी सामने आई है कि भड़काऊ वीडियो और दंगे की आशंका के बारे में तो प्रशासन को 27 जुलाई को ही पता चल गया था, फिर भी प्रशासन नदारद रहा। वहीं डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने कहा कि आयोजकों ने भीड़ के बारे में पूरी जानकारी प्रशासन को नहीं दी, इसलिए हिंसा हुई। क्या मजाक है ये? एक क्षेत्र जहां एक धर्म विशेष के लगभग 80% लोग रहते हैं, वहां एक धार्मिक यात्रा निकाली जानी है और प्रशासन महज एक आश्वासन पर निश्चिंत होकर बैठ जाता है कि सब सही होगा और पुलिस भी कोई मुस्तैदी नहीं बरतती।
ऊपर से जब सब कुछ तहस नहस हो जाता है, दोनों पक्षों में जमकर जोर आजमाइश हो जाती है, जब केवल तबाही का धुआं बचता है, तो फिर एक बार सीएम साहब कहते हैं कि दोषियों को नहीं बख्शेंगे और उन्हीं से इस नुकसान की भरपाई की जाएगी। तो जनाब, भरपाई कैसे होगी? क्या वो दो होमगार्ड के जवान जो हिंसा में मारे गए थे, या वो मस्जिद का इमाम जिससे इतना पीटा गया कि उसने दम तोड़ दिया, उन्हें वापस ला सकते हैं आप? इस घटना की बदसूरत तस्वीर को शायद इस इलाके के लोगों ने 75 सालों में पहली बार देखा, उनके दिलो दिमाग से इसे मिटा पाएंगे आप? मैं जानती हूं आप में से किसी के पास इसका जवाब नहीं है। अगर आप इतने ही गंभीर होते अपनी जिम्मेदारी को लेकर, तो किसी मोनू मानेसर और बिट्टू बजरंगी की हिम्मत नहीं होती कि वो वीडियो बनाए और उकसाने वाली बातें बोलकर यूं आग लगा के चला जाए। इन जहरीली बातों का ही परिणाम है नूह में भड़की सांप्रदायिक हिंसा ने अब राजस्थान तक अपने पैर पसार लिए हैं और भिवानी भी जल उठा। क्या मोदी जी इस सहयोग, इस भरोसे की बात कर रहे हैं, जहां आपके ही जो मेवात के सांसद और केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत हैं, उन्होंने ही सवाल उठाया है कि मेवात की धार्मिक यात्रा में लाठी, डंडे और पिस्टल जैसे हथियारों की क्या जरूरत थी? जब शांतिपूर्ण आयोजन होना था तो फिर ये सब क्यों? पुलिस क्या कर रही थी? जब दोनों पक्ष में जमकर पत्थरबाजी, गोलीबारी हुई, जब लाठी डंडे चले तो पुलिस यहां लगभग तीन घंटे तक नहीं थी। यहां तक कि वहां की मजिस्ट्रेट खुद उस जगह पर फंस गई थी और उन्हें भी वहां से निकालने में पुलिस असमर्थ नजर आई। तो ऐसे बहुत से सवाल हैं जिनका जवाब मणिपुर से लेकर हरियाणा, राजस्थान सभी के मन में है। लेकिन जिस भरोसे की बात पीएम मोदी जी कर रहे हैं, अगर वो होता तो जनता और संसद दोनों में इस तरह का शोर नहीं मचा होता। जहां भी हिंसा हुई दोनों पक्ष जिम्मेदार हैं, दोनों पक्षों के लोग मारे गए, लेकिन इस सब में सिस्टम का फेलियर सबके सामने है। इन घटनाओं ने यह भी साफ कर दिया कि हुक्मरानों की बात की कोई वैल्यू या वजन नहीं रह गया है। क्या ऐसे विश्वास जागेगा, ऐसे भरोसा कायम होगा? तो कब इन सवालों के जवाब मिलेंगे, कब कथनी और करनी का मेल होगा, ये सोचने वाली बात है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं दोस्तों, कमेंट करके हमें बताएं और हमारी स्वतंत्र पत्रकारिता को सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और देखते रहिए News4Indiaa। नमस्कार।